लाइफ प्रोसेस में कुछ वीडियो आप पहले देख चुके थे। इसमें digestive system of human beings का स्टडी करेंगे, जिसमें इसके पहले वाले में आपको एलिमेंट्री कैनाल और उसके दो पार्ट बकल कैविटी में टीथ और टंग के बारे में बता दिया गया था। ठीक तो एक बार उसको रिकवर करेंगे और फिर उसके आगे से। तो digestive system of human beings को दो पार्ट में हम डिवाइड कर लेते हैं। फर्स्ट पार्ट में एलिमेंट्री कैनाल आ जाती है और सेकंड पार्ट में आ जाता है डाइजेस्टिव ग्लैंड। ठीक तो पहला पार्ट जो है एलिमेंट्री कैनाल, वहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो एलिमेंट्री कैनाल जो कि माउथ से लेकर यहाँ से लेकर माउथ से लेकर एनस तक, ये जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है कंप्लीट, ये कॉइल्ड स्ट्रक्चर यहाँ से लेकर ये कंप्लीट स्ट्रक्चर आपके कहलाते हैं एलिमेंट्री कैनाल। तो इसकी जो ओपनिंग है वो माउथ से, और इसका जो एंड पॉइंट है वो एंड पॉइंट होता है एनस के पास। ठीक, तो माउथ से लेकर एनस तक फैली संरचना वो कहलाती है एलिमेंट्री कैनाल। तो ये माउथ है, यहाँ पर तो माउथ से लेकर एनस तक फैली संरचना वो कहलाती है एलिमेंट्री कैनाल। तो इस एलिमेंट्री कैनाल में हमने पहले ही माउथ में बक्कल कैविटी और बक्कल कैविटी में टीथ और टंग को पढ़ लिया था। एक बार फिर से यहाँ पर देख लेते हैं टीथ और टंग में जो मेन चीज़ें हैं। तो ये जब हम माउथ को ओपन करते हैं तो ओपन करने पर ये जो कंप्लीट स्ट्रक्चर दिख रहा है ये कहलाता है हमारा बकल कैविटी। और इस बकल कैविटी में हमें दो चीज़ें देखनी है, एक तो टीथ और दूसरा टंग। तो पिछले वीडियो में हो गया था, टीथ के बारे में बता दिया गया था कि ये थीकोडंट होते हैं, हेट्रोडंट होते हैं और डाइफोडेंट होते हैं। मीन्स ये दांत, ये जो जा होता है, अपर जा और लोअर जा, यहाँ पर सॉकेट फॉर्म होती है, उसके अंदर फिलअप होते हैं। डाइफोडेंट का मतलब ये दो बार निकलते हैं, एक बार आपके मिल्क के टीथ होते हैं, दूसरी बार आते हैं अस्थाई दांत, ठीक। तो मिल्क के जो टीथ होते हैं और उनकी संख्या टोटल है ट्वेंटी, बीस होते हैं, जो एक बार निकलते हैं फिर से गिर जाते हैं। उसके बाद फिर अस्थाई दांत आते हैं जिनकी संख्या होती है बत्तीस। तो पिछले वीडियो में ये दिखाया भी गया था इसका आ, वीडियो में कि किस तरीके से ये है। तो एक तो ये पूछ लिया जाता है इनका डेंटल फार्मूला, तो आई सी पी एम ये होता है इंसीजर, केनाइन, प्रीमोलर और मोलर। तो ये चार प्रकार के दांत हैं, इनका सिंपल फार्मूला है इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस, ठीक। तो ये हो जाता है डेंटल फार्मूला। चार प्रकार के हो गए, इंसीजर, केनाइन, प्रीमोलर और मोलर। डेंटल फार्मूला हो गया, पीछे वाले वीडियो में है। और उसके बाद टंग्स के जो फंक्शन है ये पूछा जाता है, तो मेन इनका फंक्शन होता है ये फूड मटेरियल को निगलने में सहायता करते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर टेस्ट बड पाए जाते हैं, ये टेस्ट बड के द्वारा भोजन का स्वाद की जानकारी देते हैं। और थर्ड फंक्शन हो जाता है ये जो टीथ में फूड मटेरियल अगर फंस जाते हैं तो इनको भी सफाई करने का काम करते हैं। तो ये पीछे वाले में पहले ही बता दिया गया है, आ, माउथ में जो बकल कैविटी है, टीथ और टंग। अब आते हैं आगे, माउथ के बाद, बकल कैविटी के बाद जब हम आगे चलते हैं तो हमारा आता है ये वाला पोर्शन जिसे हम कहते हैं फायरिंग्स, ठीक। तो बकल कैविटी के बाद जो दूसरा हमारा ऑर्गन्स है वो फायरिंग्स है। फायरिंग्स क्या करता है यहाँ से देख लेते हैं। Pharynx, oral cavity opens into pharynx. जो हमारा बकल कैविटी है वो ओपन कहाँ पर होता है, फायरिंग्स में। आ, ये स्ट्रक्चर है फायरिंग्स का, तो यहाँ पर ओपन हो रहे हैं। और which act as a common passage of food and wind. तो ये जो हमारे फायरिंग्स होती है जो यहाँ पर आपको दिखाया गया है फायरिंग्स, इस वाले में तो ये जो फायरिंग्स है यहाँ पर, तो ये कॉमन प्रोसेस का काम करते हैं, मीन्स एक कॉमन रास्ते का काम करता है, जिसकी जो ओपनिंग है यहाँ से दोनों जगह आते हैं। एक तो फायरिंग्स ओपन होती है ओइसोफेगस में और दूसरा ओपन होता है विंड पाइप, जो श्वास नली है वहाँ पर। तो ये एज अ कॉमन प्रोसेस का काम करता है, किसके लिए? भोजन के लिए भी और वायु के लिए भी, मीन्स एलिमेंट्री कैनाल का भी पार्ट है और रेस्पिरेट रेस्पिरेटरी ट्रैक का भी ये रास्ते का काम करते हैं। इसी फायरिंग्स में ही यहाँ पर थोड़ा सा उभार रहता है, जिसे हम कहते हैं ग्लॉटिस। ठीक, तो कभी कभार अलग से फंक्शन पूछ लेते हैं, एपिग्लॉटिस क्या है और एपिग्लॉटिस का कार्य क्या है। ठीक, तो ये एपिग्लॉटिस जहाँ पर कॉमन पासेज है, दोनों का रास्ता है, तो ये एपिग्लॉटिस कार्टिलेज की बनी हुई संरचना होती है जो भोजन को श्वास नली में जाने से रोकती है। ठीक, तो फायरिंग कॉमन प्रोसेस का काम कर रहा है जिससे भोजन भी जाता है और वायु भी जाता है। ठीक है, लेकिन भोजन को वायु नली में जाने से रोकने के लिए फायरिंग्स में ही पाया जाता है उपास्थि की बनी हुई संरचना, जिसे हम कहते हैं एपिग्लॉटिस। वह एपिग्लॉटिस फूड मटेरियल को वायु नली में जाने से रोकता है। उसके आगे का जब हम क्षेत्र देखते हैं फायरिंग्स के बाद, ये जो कंप्लीट स्ट्रक्चर है ये कहलाता है ओइसोफेगस या ग्रास नली। ये एक पाइपलाइन का काम करता है जो कि कनेक्ट होता है किससे? स्टोमच से। ठीक, तो ये कनेक्ट हो जाता है ओइसोफेगस, केवल एक पाइपलाइन का है जो भोजन को लेकर आ जाते हैं कहाँ पर? ओइसोफेगस के पास, स्टोमच के पास। ये स्टोमच हमारे एलिमेंट्री कैनाल का सबसे चौड़ा भाग होता है। ठीक, तो ये सबसे जो ब्रॉड पार्ट है स्टोमच, वो एलिमेंट्री कैनाल का पार्ट होता है। इसके तीन पार्ट हैं, एक तो ये वाला रीजन, दूसरा ये और तीसरा ये। ठीक, फिर से क्लियर दिखाते हैं। तीन पार्ट पाए जाते हैं स्टोमच के, एक पोर्शन यहाँ पर, दूसरा ये और तीसरा ये। इसे हम कहते हैं कार्डियक, ये पार्ट कहलाता है फंडिक। ठीक, ये कहलाता है कार्डियक, ये होता है फंडिक और ये होता है पाइलोरिक।
ठीक तो स्टोमच के चार तीन पार्ट पाए जाते हैं, कार्डियक पार्ट, फंडिक पार्ट और पाइलोरिक पार्ट। कार्डियक, फंडिक और पाइलोरिक पार्ट। इसे स्टोमच में पाए जाते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड, जो कि सिक्रेट करते हैं गैस्ट्रिक जूस को। ठीक तो स्टोमच में ही गैस्ट्रिक क्या पाए जा रहे हैं स्टोमच के अंदर? गैस्ट्रिक ग्लैंड। ठीक, जो सिक्रेट क्या करते हैं? गैस्ट्रिक जूस। तो ये गैस्ट्रिक जूस या गैस्ट्रिक ग्लैंड्स अलग अलग टाइप्स के होते हैं। जैसे एक तो हो जाता है म्यूकस म्यूकस ग्लैंड जो म्यूकस को सिक्रेट करते हैं। दूसरा हो जाता है चीफ सेल जो एस डाइजेस्टिव एंजाइम पेप्सिन को सेक्रेट करते हैं। और थर्ड हो जाता है हमारा हाँ पैराइटल सेल जो एच सी एल को सेक्रेट करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर भी हैं। अगर हम यहाँ से देखें तो फेरिंग्स हो चुका था, एपिग्लॉटिस भी हो चुका था, ओइसोफेगस भी। अब आते हैं स्टोमच की, यहाँ पर हम बात कर रहे थे। तो oesophagus leads to stomach, the opening of stomach is grouped by a sphincter. Stomach is divided into three part, cardiac, fundic and pyloric. तो यहाँ पर दिखाया गया है कि स्टोमच के तीन पार्ट हैं, कार्डियक पार्ट, फंडिक पार्ट और पाइलोरिक के पीछे भी दिखाए। इसी में गैस्ट्रिक ग्लैंड होते हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड सेक्रेट करते हैं गैस्ट्रिक जूस। ठीक, तो उस गैस्ट्रिक जूस में जैसे पेप्सिन ये चीफ सेल से सेक्रेट होता है, यहाँ से एंजाइम निकलते हैं, जो एंजाइम्स क्या करते हैं, enzymes that break down proteins. तो गैस्ट्रिक ग्लैंड तीन टाइप्स के यहाँ पर हैं जिनकी हम अभी बात करना है हमें। एक तो हो जाते हैं चीफ सेल, दूसरा हो जाते हैं पैराइटल सेल और तीसरा हो जाते हैं म्यूकस सेल। तो चीफ सेल से पेप्सिन सेक्रेट होता है जो एंजाइम से है प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता है। पैराइटल सेल से एच सी एल सेक्रेट होते हैं, यह H C L acidic medium provide करता है, ठीक, भोजन को अम्लीय बनाता है। और थर्ड होता है म्यूकस सेल, ये स्टोमच की जो इनर लेयर है में से एच सी एल एसिड है तो इस एसिड के प्रभाव स्टोमच की दीवार पर यहाँ पर न पड़े तो उसके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर म्यूकस सेल पाए जाते हैं, ठीक है। कभी कभी ये जैसे पूछ लिया जाता है कि अम्ल जब हम हमारे अंदर है तो मांस को पचा देता है, लेकिन हमारा जो आमाशय है वो भी तो मांस है, तो क्यों नहीं पचता? तो उसका सिंपल कारण है यहाँ पर म्यूकस सेल से जो है वो म्यूकस सेल से लेयर को फॉर्म कर लेते हैं, जिसकी वजह से एच सी एल का प्रभाव यहाँ पर नहीं पड़ पाता है, ठीक। तो ये हो गए हमारे स्टोमच और उसके कार्य, ठीक। तो इस स्टोमच में का सिक्रेशन और पार्ट हो जाते हैं। अब आ जाते हैं स्टोमच के बाद इंटेस्टाइन। इंटेस्टाइन के दो पार्ट होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन से longest part of alimentary canal, जो हमारे एलिमेंट्री कैनाल का सबसे बड़ा भाग होता है वो छोटी आंत होती है, जो कि डिवाइड हो जाती है अलग अलग पार्ट में। तो छोटी आंत डिवाइड होती है डुओडिनम, जेजुनम और इलियम में। मीन्स स्मॉल इंटेस्टाइन तीन पार्ट में डिवाइड है, डुओडिनम, ग्रहणी, जेजुनम और इलियम। इस स्मॉल इंटेस्टाइन में कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शन पाए जाते हैं जो फूड मटेरियल को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं। तो छोटी आंत में पाए जाने वाले फिंगर लाइक आउटग्रोथ को हम कहते हैं विलाई, और इसका मेन काम क्या है, जो भी फूड मटेरियल है उसके एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं। इसी के साथ साथ छोटी आंत में ही, स्मॉल इंटेस्टाइन में ही कुछ सिक्रेशन आते हैं, मीन्स छोटी आंत के पास ही आपके पाए जाते हैं अग्नाशय, पैंक्रियाज और लीवर। तो ये सब भी कुछ रासायनिक पदार्थ को सिक्रेट करते हैं। जैसे जो हमारा लीवर है वो बाइल जूस को सिक्रेट करता है, पित्तरस को सिक्रेट करता है। और ये पित्तरस के दो मेन फंक्शन होते हैं, एक तो भोजन को जो अम्लीय माध्यम पहले था उसे क्षारीय माध्यम में कन्वर्ट करते हैं, और दूसरा क्या होता है, जो फैट्स के अणु हैं, फैट्स ग्लोब्यूल्स हैं, उन्हें छोटे छोटे अणुओं में तोड़ देते हैं। तो फैट के बड़े अणुओं का छोटे अणुओं में तोड़ना ही कहलाता है इमल्सिफिकेशन या पायसीकरण। तो पायसीकरण क्या है, वसा के बड़े अणुओं को छोटे अणुओं में तोड़ देना ही कहलाता है इमल्सिफिकेशन। और इसको हेल्प कौन करता है, जो लीवर है वहाँ से जो जूस सिक्रेट हो रहा है जिसे हम कहते हैं बाइल जूस। तो ये लीवर से सिक्रेट होने के बाद आकर ग्रहणी में मिलते हैं डुओडिनम, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है, वहाँ पर मिलते हैं। और जो पैंक्रियाज है वो भी सिक्रेट करती है क्या, एक तो ट्रिप्सिन एंजाइम सिक्रेट करते हैं, ये ट्रिप्सिन प्रोटीन्स को पेप्टोन्स में कन्वर्ट कर देते हैं, और दूसरा लाइपेज होता है जो फैट को फैटी एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं, और एक और एंजाइम होता है जो कार्बोहाइड्रेट को, ठीक, एमाइलेज होता है, स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ग्रहणी पार्ट में ही या स्मॉल इंटेस्टाइन पार्ट में ही दो जगह से सिक्रेशन होता है। एक तो लीवर से पित्तरस आता है जो वसा के अणुओं को छोटे अणुओं में तोड़ता है, ठीक है, इमल्सिफिकेशन करने में सहायता करता है, ठीक। और दूसरा भोजन के अम्लीय माध्यम को कन्वर्ट कर देता है क्षारीय माध्यम में। अग्नाशय से जो रस आता है पैंक्रियाटिक जूस, उसमें ट्रिप्सिन होता है, लाइपेज होता है और एमाइलेज होता है। ट्रिप्सिन प्रोटीन को पेप्टोन्स में कन्वर्ट करते हैं, लाइपेज फैट को फैटी एसिड में और एमाइलेज स्टार्च को माल्टोज में, ठीक। अब ये इसी चीज़ को यहाँ पर दिखाए हैं कि एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर रहा है, लाइपेज फैट को फैटी एसिड में, और ट्रिप्सिन जो है वो प्रोटीन्स को एमिनो एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये इतना प्रोसेस कहाँ होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। इसको यहाँ से देख लीजिए, ये इंटेस्टाइन है, ठीक है। तो ये वाला पार्ट स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पार्ट है डुओडिनम, दूसरा पार्ट होता है जोजेनम और तीसरा पार्ट होता है इलियम। तो ये कंप्लीट ये जो कॉइल्ड स्ट्रक्चर देख रहे हैं यही होती है स्मॉल इंटेस्टाइन, जो तीन पार्ट में डिवाइड है। इसी स्मॉल इंटेस्टाइन का अगर हम सेक्शन काट कर देखते हैं तो ये अंदर का सेक्शन दिख रहा है। यहाँ पर ये जो आउट ग्रोथ है इसको जूम करके यहाँ पर दिखाया गया है, तो फिंगर लाइक जो ये आउट ग्रोथ है या प्रोजेक्शन है, इन्हें हम कहते हैं बिलाई। कभी कभार अलग से एक से इसके फंक्शन पूछ लेते हैं। तो जो बिलाई होता है फिंगर लाइक आउट ग्रोथ होते हैं जो एब्जॉर्प्शन सरफेस को बढ़ा देते हैं, मीन्स फूड मटेरियल को अवशोषित करने में सहायता करते हैं, ठीक। तो ये हो जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन और उसके कार्य। अब स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद हम बात करते हैं तो हमारा आ जाता है लार्ज इंटेस्टाइन, ये वाला पार्ट, बड़ी आंत, ठीक। तो बड़ी आंत भी तीन पार्ट में डिवाइड होती है। पहला ये हो जाता है सीकम, और उसके बाद ये जो पूरा देख रहे हैं ये इतना पार्ट, ये कहलाता है कोलन। तो सीकम, कोलन और ये थर्ड पार्ट हो जाता है रेक्टम। तो लार्ज इंटेस्टाइन तीन पार्ट में डिवाइड होती है, सीकम, कोलन और रेक्टम। इसका मेन काम होता है, मेन फंक्शन होता है, ये जो सीकम है, जो शाकाहारी जीव होते हैं, जो घास खाते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा लंबी होती है, लेकिन ह्यूमंस में छोटी है, ठीक। और इसी से एक निकला हुआ छोटा सा आउटग्रोथ होता है, ये जिसे हम कहते हैं वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ठीक, जो आप कहते हैं अपेंडिक्स हो गया है। तो ये होता है कभी कभी इनमें इन्फेक्शन हो जाता है तो इसको काट कर यहाँ से बाहर कर देते हैं, ठीक है। तो सीकम का पार्ट है जो कि अब अवशेषी अंग का काम करता है। बाकी जो लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट हैं इनमें कंप्लीट रूप से सीकम और कोलन में, ठीक है। तो सीकम में सेलुलोज का डाइजेशन होते हैं नॉर्मली। ये जो कोलन पार्ट है, लेकिन अब हम ज़्यादा तो सेलुलोज खाते नहीं हैं, इसलिए ये अब धीरे धीरे अवशेषी अंग का काम कर रहा है। इसी का एक पार्ट है अपेंडिक्स जो अवशेषी अंग है। कोलन का मेन काम होता है जो भी स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड मटेरियल डाइजेस्ट हो गया उसमें से जो वाटर और मिनरल है उनका एब्जॉर्प्शन करना है, किस पार्ट से, कोलन के द्वारा। और जो अनडाइजेस्ट फूड मटेरियल है उस अनडाइजेस्ट फूड मटेरियल को लाकर और रेक्टम में, यहाँ पर मलाशय में लाकर इकट्ठा कर देना, यहाँ पर और रख देना ही मीन्स स्टोर करना ही काम होता है रेक्टम का। मीन्स छोटी आंत में लगभग डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद फिर आते हैं बड़ी आंत में। बड़ी आंत तीन पार्ट में डिवाइड है, सीकम, ये कंप्लीट कोलन और ये पार्ट रेक्टम। तो लार्ज इंटेस्टाइन थ्री पार्ट में डिवाइड होती है, सीकम, कोलन और रेक्टम। सीकम का अवशेषी अंग पार्ट जो है वो अपेंडिक्स कहलाता है। कोलन में वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब किया जाता है जो undigested food material small intestine से आता है, उसमें जो पानी है और मिनरल्स है ये कोलन पार्ट उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद जो अनडाइजेस्ट फूड मटेरियल बचा, यहाँ पर अब पानी अवशोषित होने के बाद जो फूड मटेरियल बचा सेमी सॉलिड फॉर्म में, वो आकर स्टोर हो जाता है कहाँ पर, रेक्टम में, ठीक, मलाशय में। और रेक्टम के बाद अनडाइजेस्ट फूड मटेरियल समय समय पर एनस के थ्रू शरीर से बाहर कर दिया जाता है। तो ये इतना हो जाता है डाइजेस्टिव सिस्टम ऑफ ह्यूमन। इस पार्ट में एलिमेंट्री कैनाल पढ़ा गया, अगले पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड।